कल के दिन एक बड़ा ब्रेकआउट मिलने की जो आशंका पैदा हो चुकी है, उसमें कौन से ऑप्शन में हम लोगों को बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो निफ्टी का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो आज के दिन एक कंप्लीटली बुलिश कैंडल हम लोगों को देखने को मिल चुका है। यहाँ पे मार्केट का सेंटीमेंट कंप्लीटली चेंज हो रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि प्रीवियस डे वाला कैंडल जो था वो एक निगेटिव कैंडल था। नेक्स्ट डे मार्केट जब भी ओपन होता है तो एक बड़े गैप अप के साथ मार्केट यहाँ पर ओपन होता है और एक प्रीवियस वाले हाई को ब्रेक करता है और ट्रेंड लाइन के करीब जाकर मार्केट यहाँ पर रुका हुआ है। तो कल के दिन मार्केट जो है वो आज के हाई को निकालता है तो एक मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है और अठारह हज़ार के लेवल तक भी मार्केट और भी ऊपर जा सकता है। अठारह हज़ार के लेवल के ऊपर जाने के बाद किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का डेटा बिल्टअप होता है उसके ऊपर आने वाला मोमेंटम डिपेंड रहेगा। लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पे हम लोगों को जिस तरीके का प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर बन रहा है, ये प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर हम लोगों को क्लियर कट इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ से जो है वो यहाँ से मार्केट में अपसाइड के मोमेंटम होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। मार्केट को अगर निगेटिव जाना है तो मार्केट को फ्लैट ओपनिंग की नहीं बल्कि यहाँ पे रियल बॉडी के 50 परसेंट के नीचे के ओपनिंग की ज़रूरत है। अगर उसके नीचे मार्केट ओपन होता है तो ही डाउन साइड के मोमेंटम में हम लोगों को एक अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। अभी बेस्ट अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिलेगा ये समझने के लिए हम लोगों को पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अगर आप पंद्रह मिनट चार्ट को ठीक से देखते हैं तो आपको यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि मार्केट ने एक बहुत बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम दिखाया हुआ है और वन साइडेड मोमेंटम में हम लोगों को कहीं भी एक बड़ा करेक्शन नहीं देखने को मिल चुका है। सिर्फ लास्ट के आधे घंटे में एक छोटा सा करेक्शन हम लोगों को देखने को मिल चुका है। तो मेरा ये एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट में एक छोटा सा करेक्शन हो जाना चाहिए जिसमें से जिसकी वजह से वीक हैंड जो है वो मार्केट से चले जाएंगे। मार्केट जब भी बढ़ता है तो कंटिन्यूसली ऐसा वन साइडेड मोमेंटम नहीं दिखाता, मार्केट रुक रुक के ऊपर नीचे करते हुए ऊपर जाता है। तो यहाँ पे ये जो करेक्शन का फेज आता है, ये करेक्शन के फेज में वीक हैंड जो रहते हैं वो वीक हैंड मार्केट से एग्जिट हो जाते हैं और जो स्ट्रॉन्ग हैंड रहते हैं वो स्ट्रॉन्ग हैंड दोबारा मार्केट में इंटर कर लेते हैं। जितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैंड मार्केट में इंटर हो जाएंगे उतना ज़्यादा टाइम के लिए मार्केट में अप ट्रेंड सस्टेन रहता है। तो हमारे लिए अभी इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट में एक करेक्शन होना चाहिए और करेक्शन के बाद हम लोगों को लोअर पॉइंट के करीब देखना है कि कहाँ पे हम लोगों को बाइंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। अभी उसको किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है, तो हम लोग को अगर कल के दिन बाय ऑन डिप्स का रणनीति अपनाना है तो सबसे पहले हम लोगों को इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल ढूंढने पड़ेंगे। अभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के लिए हम लोगों को नीचे की साइड में देखना पड़ेगा कि कहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है। अगर आप इस पॉइंट को देखोगे तो आपको यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि इस पॉइंट को मार्केट ने तीन बार रिस्पेक्ट किया हुआ था। आज के दिन मार्केट ने इसको ब्रेक किया हुआ है। तो ये जो ऊपर का रेजिस्टेंस लेवल है अभी ये नेक्स्ट डे के लिए सपोर्ट लेवल का काम करेगा। तो कल के दिन मार्केट इस लेवल पर आकर कोई हैमर कैंडल पैटर्न या फिर इस तरीके का प्राइस एक्शन पैटर्न बनाता है सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तर के करीब, तो उस केस में हम लोग सत्रह हज़ार आठ सौ का जो कॉल है वो 17,850 के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस कौन सा रहेगा, तो इस लेवल के करीब जो भी कुछ मार्केट स्विंग लो बनाएगा हम लोग उसको स्टॉप लॉस की तरह यूज करेंगे। और ऊपर की साइड में आज का क्लोजिंग प्राइस जो रहेगा ये हमारा टारगेट नंबर वन रहेगा। इसके ऊपर मार्केट निकलता है तो हम लोग उसको और भी ट्रेल करते जा सकते हैं। मार्केट में सेलिंग का अपॉर्चुनिटी कब डेवलप होगा ये समझने के लिए हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। मार्केट जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा हम लोगों के लिए मार्केट में सेलिंग का अपॉर्चुनिटी नहीं आएगा। मार्केट को इस लेवल को और एक बार टच करके अगर डाउन साइड की तरफ आ जाता है तो ये तभी हम लोगों को सेलिंग का अपॉर्चुनिटी डेवलप हो सकता है। तो उस केस में हम लोग 17,850 का जो पुट है वो 17,850 का पुट को यहाँ पर बाय करेंगे। और पुट को बाय करने के बाद स्टॉप लॉस जो रहेगा हमारा यहाँ पे जो भी कुछ स्विंग हाई बना रहेगा वो स्टॉप लॉस की तरह यूज करेंगे। नीचे की साइड में पहला टारगेट हमारा जो निकल के आ रहा है वो 17,800 के लेवल के करीब का निकल के आ रहा है। अगर मार्केट इसको भी ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ ब्रेक नीचे नीचे जाता है तो यहाँ पे 17,740 तक भी मार्केट नीचे जा सकता है। तो हमारे लिए ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है वो 17,870 का निकल के आ रहा है। इसको हमें क्लोजली ऑब्जर्व करना पड़ेगा। अगर मार्केट एकदम बड़े गैप अप के साथ खुलता है तो यहाँ पे इमीडिएटली कोई भी ट्रेड मत कीजिए। यहाँ पे बड़े गैप अप के बाद मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगा। प्रॉफिट बुकिंग की वजह से यहाँ से मार्केट जो है वो नीचे गिरने की आशंका है, लेकिन ये नीचे गिरते समय ज़्यादा बड़ा सेलिंग नहीं हो सकता। यहाँ पे जितने भी वीकेंड में बाय किया रहेगा ये मार्केट में यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग दे सकता है। तो अभी इंपॉर्टेंट जो बातें हम लोगों ने कर ली है, तो अभी अब जाते हैं बैंक निफ्टी की तरफ। बैंक निफ्टी के चार्ट में बहुत ही बढ़िया सेटअप डेली चार्ट के ऊपर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्राइस एक्शन से बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को सीखने को मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर आप देखोगे तो मार्केट जब भी नीचे आ रहा था तो नीचे आते समय मार्केट ने एक डबल बॉटम जैसा स्ट्रक्चर बनाया हुआ है और ये डबल बॉटम का अपेक्स पॉइंट अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। जैसे ही अपेक्स पॉइंट ब्रेक हो जाएगा हम लोगों के लिए शॉर्ट टर्म के लिए अप ट्रेंड दोबारा रिज्यूम हो जाएगा। अभी फिलहाल के लिए हम लोगों को इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे मिल रहे हैं इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन बन चुकी है मार्केट में इस ट्रेंड लाइन के ऊपर का क्लोजिंग अगर हम लोगों को मिलता है डेली चार्ट के ऊपर तभी जाके मार्केट लॉन्ग टर्म में अप ट्रेंड में शिफ्ट हो जाएगा। तब तक मार्केट में यहाँ पे दोनों साइड के मोमेंटम देखने को मिलेंगे, लेकिन मिड टर्म के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा है। यहाँ पे हम लोगों को एक पोल मिल रहा है और यहाँ पे फ्लैग मिल रहा है, तो ये फ्लैग विद द पोल का स्ट्रक्चर डेवलप हो चुका है। अगर कल के दिन मार्केट इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो इस ट्रेंड लाइन तक मार्केट जाने की हाई प्रोबेबिलिटी बनेगी। बयालीस हज़ार का जो बीच का रेजिस्टेंस लेवल है ये रेजिस्टेंस लेवल पर मार्केट थोड़ा सा पॉज ले सकता है क्योंकि ओपन इंटरेस्ट का डेटा वैसे इंडिकेट कर रहा है। अदरवाइज मार्केट में बड़ा मोमेंटम भी आ सकता है। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए।
अभी यहाँ पे फर्स्ट अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिलेगा इसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम लोग बैंक निफ्टी और निफ्टी का कंपैरिजन करते हैं तो यहाँ पे निफ्टी में बुलिशनेस जो है वो बुलिशनेस थोड़ा मुझे ज़्यादा लग रहा है as compare to the Nifty, क्योंकि वहाँ पे निफ्टी में उस तरीके का प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर बन चुका है। बैंक निफ्टी में अगर हम लोग देखेंगे कि मार्केट अभी भी रेंज बाउंड मोमेंटम में फंसा हुआ है, रेंज बाउंड मोमेंटम को मार्केट ने ब्रेक नहीं किया हुआ है। मार्केट अगर इस रेंज बाउंड मोमेंटम को ब्रेक करके उसके ऊपर का क्लोजिंग दे देता है तभी जाके मार्केट में अपसाइड का स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आने की प्रोबेबिलिटी है। अभी भी बड़े हैंड जो है, जो बड़े प्लेयर है वो अभी भी मार्केट में वेट एंड वॉच की मोड में है। जब वो मार्केट में इंटर हो जाएंगे तभी हम लोगों को एक बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो कल के दिन बेस्ट अपॉर्चुनिटी कहाँ पे आ जाएगा ये समझने के लिए हम लोगों को 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट में इनिशियली ओपनिंग के बाद एक कंप्लीटली रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाया हुआ था, लेकिन जैसे ही मार्केट ने इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक कर दिया 41,425 के लेवल को, मार्केट में एक शार्प अपसाइड का मोमेंटम आया था। मैंने अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको ऑलरेडी अपडेट कर दिया था कि यहाँ पे 41,450 के 25 के ऊपर मार्केट में बड़ा मोमेंटम हो सकता है और उसी तरीके का एक स्ट्रॉन्ग वन साइडेड मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हो। अभी मार्केट में इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट कल के दिन कहाँ पे ओपन होता है। सबसे पहली बात आप लोगों को याद रखनी है कि मार्केट अगर एक बड़े गैप अप के साथ ओपन होता है तो इमीडिएटली हम लोग बाय नहीं करेंगे। बड़े गैप अप के साथ ऊपर की साइड में मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आने की सबसे ज़्यादा संभावना रहेगी। यहाँ पे जितने भी लोगों ने नीचे वाले रेट पर बाय किया रहेगा उसमें से वीक हैंड पहला अपना प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करेंगे और ये प्रॉफिट बुकिंग की वजह से मार्केट नीचे आ सकता है। तो नीचे आने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे कोई प्राइस एक्शन बनना चाहिए, कोई ओपन इंटरेस्ट का डेटा बनना चाहिए और जब ऐसा कंफर्मेशन वाला ट्रेड आ जाएगा मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा। फिलहाल के लिए बैंक निफ्टी में कोई भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल मैं आज के वीडियो में आपको नहीं दे रहा हूँ। अगर support important resistance level develop हो जाता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। जैसा मैंने आपको निफ्टी के बारे में बताया, सपोर्ट, सपोर्ट जब भी रेजिस्टेंस ब्रेक होता है वो सपोर्ट की तरह काम करता है। उसी तरीके से यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है, लेकिन इस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर हम लोग क्यों नहीं ट्रेड करने वाले, ये मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। इसका आंसर मैंने पुराने वाले वीडियोस में ऑलरेडी दिया हुआ है। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.